खबर लाल गंज से है जहां पटेरी वेलसर के मजहुली गाओं में जमीनी विवाद में दो पक्षो में जम कर मार पिट हुई जिसमें लगभग आधा दर्जन से अधिक महिला तथा पुरूस जखमी हो गएं जिसके बाद उक्त महिला पुरूस लाल गंज रेफलर अस्पताल में प्राथमिक उपचार के लिए पहुँचे जहां घायल हुए बैक्तियों ने अपने प्राथमिक उपचार करवाने के उपरांत पटेरी वेलसर थाना पर मुकदमा करने के लिए गया वहीं घटना की सुचना पर लाल गंज रेफलर अस्पताल पहुँचे लाल गंज था पुलिस लालगंज रेफलर अस्पताल पहुंचा था पानी बहा कौन रहा था अच्छा मुम्ताज बहा रहा था उसके लिए आप लोग माना किये बस लेक दरबादा पानी खेला दिया था तोटल कि इतना आदमी आप लोग के तरब से घाल है अप लोग के तरफ से हम लोग से पूरे पंचे हम लोग हैं पच्छे लोग सब उताइड है अच्छा वो कौन लगता है आप लोग का पूलोग के साथ करने हैं आपका क्या नाम हुआ अगटना हुआ हुआ है जैसे हमको फुपा के बेटा हुआ समझे जो अभी घायल है सो जो घायल है से उनका दूरा है और उनका घौर है उसका बोगल में सटले उसका जमीन है किसका जमीन है अगला पाठी का जिसको पर केस चला अच्छा आप पहले से धंकी दिये हुआ था था अगला तो फुपा के बेट देंगे ना तक केस उठा लो तो इसका आप जिम्मवारी लिजेगा आप देखाइएगा इसका मतलब दुख वेमारी किजियेगा मुम्ताज आप लोग का कौन लगता है मुम्ताज लगता है चचा कला अच्छा मतलब आपस हैं परोस के ही सब्सक्राइगा तो मार पीट में आप लोग के तरप से घायल कितना लोग हैं क्या क्या नाम है घायल का अब लोग का नाम क्या था लोग के नाम था मुम्ताज मुम्ताज मुम्मध लगता मुम्मध चांग तो अभी आप लोग लाल गंज रिफलर अस्पिताल में इलाज करवाने आए हैं अच्छा यहां उसका केस वेगर भी किये हैं थाना में गया हैं अभी थाना में नहीं गया आप जाईएगा क्या नाम हुग आपका मुम्मध मुसी बोलता है स्कूल चले हम